दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक बहुत ही बड़ा राज खोलने वाला हूं यूट्यूब shorts को लेकर। दोस्तों, आप लोग जब भी shorts अपलोड करते हो तो आप लोग Hashtags डालते हो, Hashtags shorts, hashtag short, तो hashtag viral short, hashtag trending shorts, इस प्रकार से बहुत सारे Hashtags आप लोग अपलोड करते हो। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको shorts में Hashtags नहीं डालना है और बिना Hashtags डाले आप अपने shorts वीडियो को वायरल कर सकते हो हंड्रेड परसेंट। दोस्तों, आप लोग को लगता है, मान लीजिए आप लोग YouTube पर बहुत सारे वीडियोस देखते हैं तो आपको बहुत सारे shorts वीडियो पर बहुत सारे Hashtags भी आपको दिखता है, तो आपको लगता है कि वो अपने वीडियोस में Hashtags का यूज किया है इसलिए उसका shorts viral हुआ है, तो मैं भी अगर अपने शॉर्ट वीडियो में Hashtags लगाऊंगा तो हमारा वीडियो वायरल होगा। दो Hashtags, तीन Hashtags, चार Hashtags, पांच Hashtags अगर मैं डाल दूंगा अपने वीडियोस में तो हमारा shorts viral हो जाएगा। लेकिन आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप बिना Hashtags डाले अपने वीडियोस को वायरल कर सकते हो। दोस्तों, यहाँ पर देखिए, आप लोग पहले क्या करते हो, आप लोग जब भी वीडियो अपलोड करते हो, शॉर्ट वीडियो को अपलोड करते हो, तो आप लोग क्या करते हो, अपने वीडियोस में Hashtags डालते हो। लेकिन देखिए, अगर मैं यूट्यूब पर जाकर और यहाँ पर अगर मैं यूट्यूब पर सर्च करूंगा, पहला आप लोग कौन सा Hashtags डालते हो, यहाँ पर देखिए पहला Hashtags आप लोग यूज करते हो, पहला लिखते हो आप लोग Hashtags, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं Hashtags shorts, पहला Hashtags आप लोग डालते हो Hashtags शॉर्ट। इसको अगर मैं सर्च करूंगा तो देखिए इसके सामने इस Hashtags पर कितने सारे वीडियो अपलोड हुआ है, यहाँ पर देखो टोटल चौदह करोड़ वीडियोस में इस Hashtags को लगाया गया है। और उसके बाद देखो 1.6 मतलब चैनल पर 1.6 करोड़ चैनल पर इस Hashtags को लगाया गया है। तो दोस्तों आप लोग बताओ, अगर Hashtags shorts अगर आप डाल रहे हो और अगर आपको लग रहा है कि मेरा वीडियो इस Hashtags से मेरा वायरल हो जाएगा, तो आप बताओ यहाँ पर जो चौदह करोड़ वीडियोस में यूज किया गया है, तो आप अगर यूज करेंगे तो चौदह करोड़ एक वीडियोस में यूज हो जाएगा। तो आप लोग बताओ कि इतने सारे Hashtags में, यानी कि इतने सारे वीडियोस में आपका वीडियो कहां पर दिखेगा, तो क्या आपका वीडियो इस Hashtags से वायरल होगा? ये आपका गलत फहमी है। अब अगर उस प्रकार से अगर मैं सर्च करूंगा, यहां पर लिखता हूं, यहां पर लिखता हूं मैं Hashtags shorts, hashtag shorts, ठीक है। अब Hashtags shorts पर देखो इस Hashtags को कितने वीडियोस में लगाया गया है, इकहत्तर करोड़ वीडियोस पर। अब बताओ आप लोग, इकहत्तर करोड़ वीडियोस पर लगाया गया है। अब इस Hashtags को अगर अपने वीडियोस में अगर आप लगाते हो तो क्या लगता है कि आपका वीडियो वायरल होगा? इस Hashtags को डालने से क्या होगा, बस ये होगा कि इस Hashtags में आपका वीडियो शो करेगा। जब इस Hashtags पर कोई इस प्रकार से क्लिक करेगा तो यहाँ पर जितने सारे वीडियो दिख रहा है तो यहाँ पर आपका भी वीडियो दिखेगा। लेकिन इतने सारे वीडियोस में, यानी कि पहले से इकहत्तर करोड़ वीडियोस में यूज किया गया है, अब इकहत्तर करोड़ वीडियोस के बीच में आपका वीडियो कहीं पर दिखाई देगा। तो आपको लगता है कि हम अपने वीडियोस में Hashtags लगाएंगे तो हमारा वीडियो वायरल होगा। अब सुन देखिए, आप बिना Hashtags लगाए अपने वीडियोस को हंड्रेड परसेंट वायरल कर सकते हो।
बिना हैशटैग डाले, तो वो कैसे, ठीक है। आप लोग को देखिए, आप लोग वीडियो जब अपलोड करते हो shorts, तो आप लोग हैशटैग डाल देते हो, आप लोग समझते हो कि मेरा shorts viral हो जाएगा, तो बिना हैशटैग डाले अपने shorts को वायरल कर सकते हो। लेकिन वो कैसे वायरल होता है, यहाँ पर देखिए आज मैं आपको दो चीजें बताने वाला हूँ। दो चीजें अगर आप सही से समझ लेते हो तो अगर उसके बाद अगर अपने shorts वीडियो पर अगर हैशटैग नहीं डालते हो तो फिर भी आपका शॉर्ट 100% वायरल होगा। तो पहला चीज क्या है, यहां पर देखिए, पहला जो टिप्स है, आप लोग क्या करते हो, जब भी अपना shorts अपलोड करना होता है आप लोग यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करते हो और उसके बाद आप लोग प्लस आइकन पर यहां पर क्लिक करते हो। अब क्लिक करने के बाद देखिए पहला नंबर आप लोग क्या करते हो, जब भी अपना shorts अपलोड करते हो तो आप लोग अपलोड करते हो अपलोड ये वीडियो पर क्लिक करके। shorts वीडियो भी अपलोड करते हो तो आप लोग अपलोड वीडियो पर क्लिक करते हो। अब देखिए जब आप shorts वीडियो अपलोड कर रहे हो तो अपलोड वीडियो पर क्लिक करते हो, लेकिन आपको देखिए आप अगर क्लिक करेंगे क्रिएट ये shorts पर, ठीक है, और इस पर क्लिक करके मान लीजिए इस पर क्लिक करने के बाद अपने गैलरी पर अगर आप यहाँ पे कोई भी अपने वीडियोस को अगर सेलेक्ट करते हो, यहाँ पर मैं जैसे कि आपको दिखाता हूँ, इस वीडियो को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसको ऐसे मैं सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर देखिए मैं क्या करता हूँ, इस प्रकार से देखते हैं मैं यहाँ पर डन कर देता हूँ। अब इस पर क्लिक करने के बाद देखिए मेरा प्रोसेसिंग ले रहा है। अब इस वीडियोस को देखिए प्रोसेसिंग होने के बाद देखिए ये वीडियो मेरा अपलोड होना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए वीडियो आ चुका है और उसके बाद जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो देखिए मेरा वीडियो यहाँ पर अपलोड होना, मतलब ये नेक्स्ट का ऑप्शन आ चुका है। नेक्स्ट पर क्लिक करता हूं तो देखो मेरा वीडियो यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए अगर इस तरीके से यानी कि क्रिएट ये shorts पर क्लिक करके अगर अपने वीडियोस को अपलोड कर रहे हो shorts वीडियो को, तो आपको यहाँ पर हैशटैग का जरूरत नहीं है। अब क्यों नहीं है, अगर मान लीजिए आपने अपलोड ये वीडियो पर क्लिक करके अपने शॉर्ट्स वीडियो को अपलोड किया है तो आपको हैशटैग डालना चाहिए। और हैशटैग डालने से बस होगा क्या आपको कि थोड़ा सा तसल्ली हो जाएगा कि मैंने कोई कमी अपने वीडियोस में नहीं छोड़ा हूं, मैं हैशटैग भी डाल दिया हूं, सारा चीज़ डाल दिया हूं, मेरा वीडियो वायरल होना चाहिए। तो बस आपको थोड़ा सा सुकून मिलेगा कि मैंने हैशटैग को डाला हूं। लेकिन अगर आप क्रिएट ये shorts पर क्लिक करके अगर अपने शॉर्ट वीडियो को अपलोड करते हो तो आपको यहाँ पर हैशटैग डालने का जरूरत नहीं है। अब क्यों, जैसे कि बहुत लोग hashtag short, hashtag shorts का जो हैशटैग यूज करता है तो उसे क्यों यूज करता है, क्योंकि हमारा वीडियो shorts फीड में जाए, यूट्यूब को पता चलना चाहिए कि हमारा शॉर्ट वीडियो है, ये लॉन्ग वीडियो नहीं है, शॉर्ट वीडियो है। तो इसलिए वहां पर hashtag shorts and hashtag short लोग हैशटैग लगाता है। इसका मतलब ये नहीं कि उस हैशटैग से आपका शॉर्ट वायरल हो जाएगा, उसका मतलब बस यही होता है कि आपका जो शॉर्ट वीडियो है वो यूट्यूब को पता चलेगा कि ये शॉर्ट वीडियो है, ठीक है, लॉन्ग वीडियो नहीं है। तो इसलिए लोग हैशटैग shorts और हैशटैग शॉर्ट लगाता है। लेकिन अब दोस्तों अगर आप क्रिएट ये शॉर्ट पर क्लिक करके अगर अपने शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हो तो यूट्यूब को ऑलरेडी पता चल चुका है कि आपने शॉर्ट वीडियो ही अपलोड किया है। अगर आपने क्रिएट या शॉर्ट पर क्लिक किए हो तो आप यूट्यूब को तो ऑलरेडी पता चल चुका है कि ये शॉर्ट वीडियो ही है, क्योंकि क्रिएट या शॉर्ट पर क्लिक करके आप लॉन्ग वीडियो अपलोड नहीं कर सकते हो। तो अगर आप क्रिएट या शॉर्ट पर क्लिक करके अपलोड कर रहे हो तो यूट्यूब को ऑलरेडी पता चल चुका है कि आपका वीडियो शॉर्ट वीडियो है। तो यूट्यूब उस वीडियोस को कहां पर ले जाएगा, शॉर्ट वीडियोस के ही फीड में ले जाएगा ना। तो इसलिए अगर आप क्रिएट या शॉर्ट पर क्लिक करके अगर आप यहाँ पे वीडियो अपलोड करते हो अपने शॉर्ट वीडियो, तो आपको हैशटैग लगाने का टेंशन नहीं है। अगर आप हैशटैग डाल देते हो तो डाल सकते हो, इनसे बस आपको सुकून मिलेगा। लेकिन हैशटैग डालने का मतलब ये नहीं होता कि आपका वीडियो उस हैशटैग से आपका वायरल हो जाएगा। जो आपको बहुत सारे कोई कोई बताता है कि पांच हैशटैग डाल दो, दस हैशटैग डाल दो, आपका वायरल हो जाएगा, तो उनसे ये मतलब नहीं होता है। बस होता ही है कि अगर आप हैशटैग डाल देते हो तो आपको थोड़ा सा तसल्ली मिल जाता है कि मैंने हैशटैग भी डाल दिया हूं। लेकिन अगर आप क्रिएट या shorts पर क्लिक करके अगर अपने वीडियोस को अपलोड कर रहे हो, शॉर्ट वीडियो को बिना हैशटैग डाले भी आपका वीडियो ऑलरेडी शॉर्ट फीड में जाएगा, क्योंकि यूट्यूब को पता चल चुका है कि आप शॉर्ट वीडियो ही अपलोड किए हो। तो आप क्रिएट या शॉर्ट पर वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको हैशटैग डालने का जरूरत नहीं है। और उसके बाद देखिए टिप्स नंबर दो जो मैं आपको बताने वाला हूं, इनसे हंड्रेड परसेंट आपका शॉर्ट वीडियो वायरल होगा। अब वो क्या है पता है, वो यहीं पर देखिए, जब भी अपना शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हो तो आपको यहां पर देखिए अपलोडिंग के टाइम जो टाइटल का ऑप्शन आता है, यहां पर आपको जो ये ऑप्शन आता है पेंसिल आइकन वाला, इस पर क्लिक करके हमेशा अपना थंबनेल लगाया करो अपने वीडियोस में। अब थंबनेल कैसे लोग लगाता है वो भी आपको दिखाऊंगा। तो थंबनेल देखिए, यहां से आप कहीं से अपने वीडियोस से थंबनेल आपको उठाना है। अब थंबनेल आपके वीडियोस में कहाँ कैसे मिलेगा, थंबनेल आप जब वीडियो एडिट करते हो काइन मास्टर में या फिर जिस भी एप्लीकेशन में, तो एडिटिंग के टाइम ही अपने वीडियोस में ही थंबनेल को ऐड कर दो, वीडियो के लास्ट पॉइंट में थंबनेल लगा दो और उसे सेलेक्ट कर दो, तो आपके वीडियोस के होम पेज में थंबनेल लग जाएगा। और उसके बाद अपने वीडियोस को आप यहाँ से अपलोड करो। अब दोस्तों मैंने यूट्यूब पर एक शॉर्ट्स वीडियो अपलोड किया था और इसी प्रोसेस से मैंने थंबनेल लगाया था। जब एडिट कर रहा था, एडिटिंग के टाइम में अपने वीडियोस में ऐड कर दिया था और बाद में उस थंबनेल को बस सेलेक्ट कर दिया था। और देखो मेरे shorts वीडियोस में अच्छा खासा यहाँ पर थंबनेल लग चुका है। यहाँ पर देख सकते हो अच्छा खासा थंबनेल यहाँ पर लग चुका है और 27 लाख व्यूज गया मेरे इस वीडियोस पर। आप देख सकते हो मैंने इस वीडियोस पर भी ट्राई किया और देखो 1.6 लाख व्यूज गया है, देख सकते हो, और इस पर भी थंबनेल लगा है। तो इस प्रोसेस से आपको टिप्स नंबर दूसरा में क्या करना है, जब भी वीडियो अपलोड करते हो अपने शॉर्ट वीडियो को, तो एडिटिंग के टाइम आपको पहले थंबनेल बनाकर रखना है और एडिटिंग के टाइम ही आपको थंबनेल को वीडियो के एंड में आपको ऐड कर देना उस इमेज को, और उस इमेज को आप सेलेक्ट कर सकते हो अपलोडिंग के टाइम अपने थंबनेल में। और उसके बाद क्या होगा कि वो आपके वीडियोस के फ्रंट में ऐड हो जाएगा, जिस प्रकार से मेरे वीडियोस में यहाँ पर ऐड है। तो इस प्रोसेस से अगर आप अपने वीडियोस को अपलोड करते हो तो आपको एक भी हैशटैग डालने का जरूरत नहीं है, आपका वीडियो हंड्रेड परसेंट वायरल होगा। हैशटैग से बस यही होगा कि आपको थोड़ा सा सुकून मिलेगा, तसल्ली हो जाएगा कि मैंने shorts में हैशटैग डाला हूं, तो बस यही आपको मिलेगा। बाकी दोस्तों बिना हैशटैग डाले अपने shorts को वायरल कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट वायरल होगा, नो डाउट। दोस्तों बिना हैशटैग डाले आप अपने shorts को वायरल कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना।